सभी प्यारे दर्शक भाई बहनों को नमस्कार, जय श्री कृष्णा, प्रणाम। ज्योतिष के प्रत्येक विषयों पर हम आपको जागृत करने का प्रयास करते हैं। हमारा इंडिकेशन होता है हर एक विषय के बारे में अपने दर्शकों को बताने का। अभिप्राय धन कमाने का है नहीं, परंतु मैं आप लोगों के साथ अपनी जानकारियां शेयर करने का एक भाव बना के रखता हूं, जो मैंने बहुत वर्षों तक गुरु सेवा के द्वारा, भगवत सेवा तो क्या करता हूं, कुछ भी नहीं, कोई अच्छा आदमी नहीं हूं, परंतु फिर भी प्रयास करता हूं कि अच्छे कर्म अवश्य करूं, जो जानता हूं वो आप लोगों को बताऊं। अब वो बात अलग की है कि मैं अपनी कमियों को भी आपके सामने उजागर कर दूं, अच्छाइयों को भी उजागर कर दूं। मेरा कोई मंतव्य नहीं ऐसा है। मन तो यही होता है सबका कि अपनी बात सबके सामने अच्छी बने, लेकिन बनाने वाले तो ईश्वर है ना। तो ज्योतिष शास्त्र में हर विषय को जन्म जानने का मेरा अभ्यास रहा है, प्रयास रहा है। तो हम आज आपके साथ एक ऐसा विषय ज्योतिष का देने जा रहे हैं जो ध्यानपूर्वक आप समझेंगे, जानेंगे। आज के जमाने में प्रत्येक व्यक्ति कहीं ना कहीं धन कमाने के जुनून में, यश कीर्ति पाने के जुनून में, नेम और फेम पाने के जुनून में स्वयं को खो बैठा है। खो बैठा है वो अपने शांति संतुलन को। ऐसे में हर व्यक्ति कहीं ना कहीं छोटी आयु लेकर के भी बड़े-बड़े ख्वाब देखता है। ऐसे में जातक को निश्चित ही डिप्रेस्ड होना बनता है और वो डिप्रेशन का कारण ग्रह ही नहीं, हमारी नकारात्मक सोच भी है। अधिक आशाओं के कारण हम ज्यादा निराश हो जाते हैं तो बहुत दुखी हो जाते हैं। बगल वाले के पास चार गाड़ियां हैं, रहने दो, बगल वाले के पास चार गाड़ियां कभी ना कभी उसके साथ में रह करके हमारे पास भी, ये भी लोग कहेंगे कि इनके बगल वाले के पास चार गाड़ियां हैं, यही क्या कम है, लेकिन मेरे पास आठ गाड़ियां हो जाएं, ये सोच आपको डिप्रेस्ड करती है। खैर, जन्म कुंडली में कौन से ऐसे योग है जो आदमी को डिप्रेशन में लेकर चली जाती है, उसे हमें समझना होगा। डिप्रेशन इस कदर से बढ़ जाता है कि व्यक्ति अपने बाल नोचने लगता है, कभी-कभी आत्महत्या जैसे जघन्य अपराध कर लेता है। ऐसे में जन्म कुंडली में वो कौन से सूत्र हैं, वो कौन से ग्रह हैं जिनके कारण आदमी को डिप्रेशन में ले जाते हैं वो ग्रह। तो चलिए हम उस तरफ चलते हैं। आप अपने जन्म कुंडली में चार्ट देखिए, लग्न चार्ट विशेष तौर से यहां तो उल्टा दिखता होगा, लग्न चार्ट देखिए और लग्न चार्ट में जाकर के आपको विचार क्या करना है।
यहां पर जन्म कुंडली में जो लग्न है उसका विचार करना है, फिर अष्टम भाव का विचार करना है, चंद्रमा का विचार करना है और शनि का विचार करना है। लग्न स्वयं का व्यक्तित्व है, अष्टम स्थान मृत्यु का स्थान है, चंद्रमा सुख का स्थान है एवं मन है। वहीं पर शनिदेव व्यग्रता, नब्ज में प्रॉब्लम्स, शनिदेव चूंकि मारक भाव के कारक भी हैं, इसलिए अष्टम या शनिदेव, चंद्रमा और लग्न, इनका बड़ा प्रभाव है। जन्म कुंडली में डिप्रेशन का समय कब आता है? जब लग्न या लग्नेश, चंद्रमा या चतुर्थेश, अष्टम या अष्टमेश यानी अष्टम भाव का स्वामी, ये तीनों ही कहीं ना कहीं शनि देव के घेरे में आ जाएं, दृष्टि में आ जाएं, युति में आ जाएं, तो जातक को हाइपर डिप्रेशन हो जाता है। दवाइयों पर दवाइयां खाने के बाद भी उसको नींद नहीं आती है। तो है ना विषय बड़ा महत्वपूर्ण। तो लग्न, अष्टम भाव, चंद्रमा और शनि के बीच अगर कोई संबंध बन जाएगा तो समझ लेना कि डिप्रेशन का समय है। अब ऐसे में क्या करना चाहिए? मृत्यु के स्वामी भगवान शिव है। भगवान शिव को महाकाल कहा गया है। संहार का कार्य भगवान शिव करते हैं, इसलिए भगवान शिव की उपासना, भगवान शिव पर दूध, गंगा जल अर्पण करना, श्वेत पुष्प अर्पण करना, रुद्राभिषेक करना इत्यादि प्रारंभ कर दें, आपका डिप्रेशन खत्म हो जाएगा। अष्टम स्थान से संबंधित वस्तुओं का दान करना शुरू कर दें, आपका डिप्रेशन कम हो जाएगा। दवाइयां बांटना शुरू कर दें, आपका डिप्रेशन खत्म हो जाएगा। और शुरू कर दें छोटे बच्चों के साथ प्रेम करना, उनको वस्तुएं बांटें, आपका डिप्रेशन दूर हो जाएगा। और हमेशा सकारात्मक रहे तो डिप्रेशन दूर हो जाएगा। यदि लग्नेश चंद्रमा निर्बल हो जाए, दोनों में से एक लग्नेश अथवा चंद्रमा निर्बल हो जाए और अष्टम भाव या अष्टमेश से संबंध हो जाए लग्नेश का अथवा चंद्रमा से, तो चंद्रमा और शनि की युति भी कहीं हो जाए तब भी ये होता है, या फिर चंद्रमा शनि की दृष्टि हो जाए तब भी डिप्रेशन होता है। जातक के व्यक्तित्व पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है और जातक का स्वभाव हो जाता है व्यग्र। ऐसी अवस्था में वो अपनों के साथ ही डिप्रेस होने के कारण लड़ाई कर लेता है और बाद में माफी मांगता है।
जातक का स्वभाव व्यग्र होना इस बात का सूचक है कि वो अंदर से नहीं है, ऊपर से ग्रहों के द्वारा सताया हुआ प्राणी है। इन परिस्थितियों में जो हमने चर्चा की है, चंद्रमा, शनि निर्बल हो तो जातक को व्यग्रता, डिप्रेशन आदि की परेशानी होती है। गुरु निर्बल हो जाए तो जातक की मानसिक स्थिति में नकारात्मक प्रभाव होता है, व्यग्रता बढ़ जाती है। अब ऐसे में जातक को मैं पुनः यही कहूँगा कि जिनको डिप्रेशन है वो शिव की उपासना, ध्यान ओम का करें, ओम चैंटिंग खूब करें और पंचमुखी रुद्राक्ष की माला पहने, मांसाहार और मदिरा बिल्कुल त्याग दें, त्याग दें हर प्रकार के मादक द्रव्य। ऐसे लोगों के साथ बैठे उठे जो हमारे मनोमस्तिष्क पे सकारात्मक प्रभाव डाल सके। यही ट्रीटमेंट है और कोई ट्रीटमेंट नहीं है। तो हमेशा खुश रहने का प्रयास करते रहें और स्वतंत्र रूप से उन्मुक्त अवस्था में आकाश को अधिक से अधिक मात्रा में छूने का प्रयास करें। खुले आकाश के नीचे बैठे, प्रातःकाल उठें, उठ करके सूर्य नमस्कार इत्यादि करें, शिव जी की उपासना, पंचमुखी रुद्राक्ष इत्यादि का सेवन करें, माता पिता गुरुजनों का आदर करें। आप का चाहे जितना डिप्रेस्ड होंगे, धीरे धीरे उनके आशीर्वाद से आपको और पॉजिटिविटी मिलती जाएगी, आप सकारात्मक होते जाएंगे और मनोबल बढ़ने के कारण आप आगे जीवन में काफी तरक्की कर सकते हैं। और हर तरक्की का एक अंतिम लक्ष्य है प्रसन्नता। यदि तरक्कियों से प्रसन्नता मिलती है तो हर कोई प्रसन्न हो सकता था, पर आंतरिक तरक्की जब होती है, प्रसन्नता तब असली होती है। धन हो ना हो, मनुष्य को आंतरिक प्रसन्नता निर्धन होने पर भी खुश रखती है। इसलिए आंतरिक खुशियां हमेशा बढ़ाएं, बाहर के जो चमक दमक वाले दृश्य हैं उनसे अपने मन को हटाएं और अंदर में लेकर जाएं जहां शिव व्यापक है। उस शिव तत्व की तरफ जितना आप प्रवेश करेंगे उतना आप प्रसन्न होते जाएंगे। संसार में बहुत अमीर लोग हैं लेकिन बहुत दुखी हैं। ऐसे ही संसार में बहुत गरीब लोग हैं पर फिर भी बहुत सुखी हैं। संत इसीलिए तो प्रसन्न रहते हैं क्योंकि उनके पास कुछ नहीं है, और जब कुछ नहीं है तभी उनके पास सब कुछ है। और जिनके पास सब कुछ है वो दबे पड़े हैं धन में, गाड़ी में, बैंक बंगलों, बैंक और बंगलों की बोझ के नीचे।
बोझ हल्का रखें, आप डिप्रेस्ड नहीं हो सकेंगे, व्यग्रता आपके ऊपर छू नहीं सकेगी। प्रयास करें सकारात्मक रहें। तो इस छोटे से वीडियो में ग्रहों का कारण और निवारण दोनों बातें मैंने आपके साथ शेयर की हैं। वीडियो कैसा लगा हमें ये जरूर बताएं। बस विदा लेते हैं। हमेशा प्रसन्न रहिए, सकारात्मक रहिए। जय श्री कृष्णा। प्रणाम।